इश्के सारी सर्कार, सारी मंत्री से लेके चप्रासी ने, RSS के सामने खुटना टेक पे देखे, और अभी वधान मंत्री जी भी वही भागवल की पाथशाला में जा रहे हैं। इस साबित कर दिया RSS ने, कि RSS इसका असली मतलब है राष्ट की सुप्रीम सर्टार, इस राष्ट की सुप्रीम सर्टार है, कि इस साबित करने के लिए तीम दिल्टी यहाँ पे शिविल लगाएगी। प्रद्यान मंत्री लोकशाही के सबसे बड़े मंदीर पार्लामेंट में तो हाजरी देते नहीं है। पर आज भागवल की पाथशाला में वो पहुँचे थे। अच्छा होता वहाँ जाने से पहले आज राश्टर पती जी ने भी बच्चों को कुछ पढ़ाया था। अगर वो पार्शाला में कदान मंत्री पहले जाते तो कुछ सीख के वहाँ भी कुछ मैं मानता हूँ कि वो सीखा सकते हैं। आज जो बार बार आर एसेस और दीजिय भी कहती है कि साथ साल में क्या किया और इस देश की जन्ता को जो गुम्रह करने की कोशिश करते थे। उसकी सही शिक्षा अगर आज राश्टर पती जी की पाक्षाला में हो जाते तो गुल जाते हैं। और राश्टर पती जी ने कहा कि देश आजाद हुआ तम पचास मैट्रिक तन से भी जादा, पचास मैट्रिक तन से भी कम फ्रूड के हमारे वहां तहन पैदा होता था। त्टेली मिलान में तन पैदा रूर्श्टर पतन से वोल स्विक्त प्रूड केता हुआ वान पचास मक्रावड का भी कम फिंद से युरिके सिर्ञज रिज अडचास मां, हुआरो फ्रूड केतां commence। स्टील प्रोडक्शन एट मिलियन टन से भी काम जो होता था वो 80 मिलियन टन तक महुंचा। सिमेंट प्रोडक्शन 2.2 मिलियन टन 1951 में इस देश में होता था वैदा। आज सिमेंट के प्रोडक्शन में दुनिया में दूसरे लंबर पर अगर कोई देश है तो और हमारा देश है। नहरू जी, नसीमा राओ जी, मनमौन स्वी जी इन सभी का जो योगदान रहा है। और कितनी तरफ की इस देश ने कैसे की, वो अगर आज प्रदान मंतरी वहां जाते हैं तो इस पार्शाला से जरूर कुछ सची और अच्छी बाते शिखने की देए। NGO's का रोल भी सराह है और दूसरी और हमारे एक वदान मंतरी हैं जिन्हें Greenpeace भी नहीं चाहिए। जिन्हें कौर्ड फाउंदेशन भी नहीं चाहिए। जिन्हें सिर्फ बुही लोग चाहिए। जो हां में हां में आज देश के सैनिक काफी दिनों से अंशन पे बैठे हैं। उनके लिए तो ये कुछ बोलते नहीं ना उनकी कुछ सुनते हैं। और भागवत को सुनने के लिए और उनके जवाब देने के लिए इस देश के बरान मंतरी। वहां पहुंच गए हैं उन विचारधारा के पास। जो विचारधारा इस दिक्ष के सब्विदान के साथ चलती नहीं। मैं अभी प्रेश कॉनफर्श जो आएसेस की हो रही थी। वो देख रहा था। गहां गया कमाई, पढ़ाई और गवाई। कमाई, पढ़ाई और गवाई। गाउं में ठीक से मुहवया नहीं होती है। इसलिए गाउं से लोग पलायक करते हैं और शहरों में जाने बसते हैं। अगर आखिर दस साल का इद्यास देखा जाये तो यह सच्चाई है कि सबसे ज्यादा गाउं से लोग पलायक करके कंपलसरी शहर में जाने के लिए मजबूर हुए तो गुजरात में। तो यह अगर RSS का मानना है कि गाउं से लोग जाते हैं और यह इनके संसकार हैं। तो सच्चाई तो यह है कि जिस मॉडेल की बात करते हैं। वहाँ हकीकत कुछ और इंटर्नल सिक्यूरिटी और देश की सुरक्षा इसका हमने आंकलन और समिक्षा की RSS की प्रवक्ता कहते हैं। मैं मानता हूं राष्ट की सुरक्षा चाहे RSS बले ही अपने आपको राष्ट की सुप्रीम सरकार माने और इस देश में जिसको चुन के भी जाना है और उनकी सरकार परती है उनकी जिम्मेवारी होती है कि ये बाते राष्ट की सुरक्षा की उसकी एक लेविडेशन होती है और वहीं पर ये बाते हैं। development model की भी बात आज RSS जो कर रहा है और मुर्दी का development model वो east and west है कि कहते कुछ है करते कुछ है और है और होता कुछ और है